हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? होप आप बहुत अच्छे होंगे। आज ये वीडियो है वो beginners के लिए है जो आज शुरुआत करना चाहते हैं अपने करियर जो है इसमें कीबोर्ड में, या फिर सीखना चाहते हैं अच्छा से, उसके लिए मैं ये वीडियो लेके आया हूँ आप लोगों के लिए। तो अगर आप उन लोगों में से हैं जो अभी तक कीबोर्ड प्ले नहीं किए हैं और इसके कुछ भी नहीं मालूम आपको कि इसको प्ले करना कैसे है, कहाँ से शुरुआत करनी है, क्या क्या सीखनी होती है, कितना टाइम लगता है, ये सब जानने के लिए आप ये वीडियो में बने रहिए। बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है ये। तो देखिए, अगर आप यहाँ आए हैं, इस वीडियो में आए हैं कीबोर्ड सीखना, तो मैं यहाँ समझ रहा हूँ आपको एक स्किल अपने लाइफ में ऐड करना है। ये स्किल ही है, बहुत ही अच्छा स्किल है। किसी के लाइफ में अगर म्यूज़िक ना हो तो वो लाइफ अधूरा है, है ना। तो अगर आप ये सीखना चाहते हैं कीबोर्ड, तो आपको तीन चीज़ों में इन्वेस्ट करना पड़ेगा यहाँ पे। तो सबसे पहला चीज़ जिसमें आपको इन्वेस्ट करना है वो है टाइम। टाइम आपको प्रॉपर देना पड़ेगा कीबोर्ड सीखने के लिए। ये ऐसा कोई स्किल नहीं है जिसमें आप आज चालू किए और कल सीख जाएंगे, है ना। टाइम आपको टाइम से प्रॉपर प्रैक्टिस करनी है। इसको कुछ महीने का टाइम लग सकता है या कुछ सालों का भी टाइम लग सकता है बहुत ही अच्छा कीबोर्ड प्ले करने के लिए, है ना। ऐसा नहीं बोल रहा हूँ राइट हैंड में प्ले कर लिए उसके लिए सालों लग रहे हैं, इतना नहीं लगता, साल नहीं लगते राइट हैंड में सिर्फ प्ले करने के लिए, वो कुछ महीने में आ जाता है। लेकिन जो परफेक्शन वाली बात है ना, वो कुछ टाइम में आती है। तो देखिए, मुझे यहाँ प्ले करते हुए हो गए हैं 10 से 12 साल, और ये 10 से 12 साल बहुत ही लंबा समय होता है, है ना। अगर आपको इतना टाइम नहीं लगाना है तो हमारे पास है ये आप लोगों के लिए एक बुक। ये जो बुक है सिर्फ 299 रुपये में आती है। अगर आप 299 रुपये अपने स्किल के लिए, अपने लाइफ के लिए यहाँ खर्चा नहीं कर रहे हैं तो खैर छोड़िए,
तो भाई लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर है।
वहाँ जाइए, इसे परचेज करिए। सिर्फ 299 रुपये है गाइस। 299 रुपये में आप बहुत ही अच्छा चीज़ सीख जाएंगे। और मैं यहाँ कोई इसका मार्केटिंग नहीं कर रहा हूँ, जो ले चुके वो जानते हैं इस बुक के बारे में। बहुत ही अच्छा बुक है, सभी टॉपिक्स इसमें अच्छे से कवर हुए हैं। म्यूज़िक थ्योरी सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है सीखने के लिए, वो इसमें अच्छे से दिया गया है। आप पीछे यहाँ पे गिटार देख पा रहे हैं, मुझे गिटार भी आता है, कीबोर्ड भी आता है और बैंजो वगैरह भी आता है प्ले करना। प्रोफेशनली मैं कीबोर्ड प्ले करता हूँ। बाकी लोग पूछते हैं कि आप गिटार प्ले कर लेते हो, बैंजो प्ले कर लेते हो, कीबोर्ड प्ले कर लेते हो और दूसरे इंस्ट्रूमेंट में प्ले कर सकता हूँ, है ना, वो कैसे कर लेते हो। ये जो इंपॉर्टेंट है ना, वो म्यूज़िक थ्योरी होती है। अगर आप म्यूज़िक की आपको जानकारी है, उसके बेसिक्स अच्छे से आपको क्लियर है ना, कोई भी इंस्ट्रूमेंट आप आसानी से प्ले कर सकते हैं। सिर्फ उसमें थोड़ी सी प्रैक्टिस चाहिए, किसकी, फिंगरिंग या उसके जो फंक्शंस है उसमें। बाकी जो म्यूज़िक थ्योरी है ना, वो सेम होता है। और इस बुक से अच्छा म्यूज़िक थ्योरी आपको कहीं नहीं मिलने वाली है, है ना। तो ये लीजिए। और जो थर्ड है वो आप एक कीबोर्ड में इन्वेस्ट कर लीजिए। अब एकदम ही महंगा इस टाइप का कीबोर्ड आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। शुरुआत में आप छोटा कीबोर्ड से स्टार्ट कर सकते हैं। मैंने अपने वीडियो में आपको बताया भी हुआ था कि मैंने बहुत ही छोटे कीबोर्ड से स्टार्ट किया था। 1000 या 1100 का कीबोर्ड था लगभग 12-13 साल पहले। उसके बाद मैंने एक केशियो का कीबोर्ड लिया था। उसके बाद 5 से 6 सालों से ये मेरे पास कॉर्ग का कीबोर्ड अभी यहाँ पे है जो वही चल रहा है, है ना। तो अगर आपको सही में सीखना है, इंटरेस्टेड है, तो आप एक अच्छे कीबोर्ड में इन्वेस्ट कीजिए। अब 1000-1100 के आसपास तो आपको अभी कीबोर्ड नहीं मिलेगा।
हो सके तो थोड़ा सा 61 कीज़ वाले कीबोर्ड ले लीजिए, एक बार लीजिए, लगभग 6-7 हज़ार से स्टार्ट हो जाते हैं केशियो या यामाहा के भी बेसिक जो कीबोर्ड रहते हैं, लेकिन थोड़ा बड़ा कीबोर्ड लीजिए ताकि आपको आगे जो कॉर्ड है ना, जिसमें लेफ्ट हैंड में प्ले करते हैं कॉर्ड, वो भी आप उसमें सीख सके। कोई छोटा कीबोर्ड लेंगे तो कोई राइट हैंड में तो सीख जाएंगे, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन कॉर्ड्स प्ले करने में वहाँ पे आपको प्रॉब्लम आने वाली है। तो एक बार लीजिए, 61 कीज़ वाले लीजिए। तो दोस्तों अभी मैं यूट्यूब में भी एक फ्री कोर्स ला रहा हूँ जिसमें इस बुक के जो सभी टॉपिक्स हैं, जो सिलेबस है वो अच्छे से कवर होंगे, क्योंकि अगर आप ये बुक लेते हैं तो आपको उसको किस तरीके से अपने घर में प्रैक्टिस करनी है। तो ये जो वीडियो है वो इंट्रो वीडियो है, मैं इसमें आपको बताना चाह रहा था कि हम किस तरीके से स्टार्ट करने वाले हैं। ये बुक लेने के बाद आपको सिलेबस वाइज आपको यहाँ आपको पढ़ना भी है और वीडियोज़ भी मिलेंगी यहाँ उस टॉपिक के, है ना। तो उसको आप देख के आसानी से सीख सकते हैं, कोई यहाँ पर आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। कुछ भी डाउट होता है तो नीचे कमेंट्स में आप कमेंट्स भी कर सकते हैं। इसमें जो है कॉर्ड्स तक के टॉपिक आपको मिलेंगे म्यूजिक थ्योरी के, है ना। उसमें स्केल्स, कॉर्ड्स कैसे प्रैक्टिस करनी है, फिंगर कैसे चलानी है, वो सब चीज़ इसमें दिया हुआ है, है ना। तो ये देख के, वीडियो देख के, तो ये पढ़ के और वीडियो देख के आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे लाइव क्लासेस भी होती हैं। अगर आपको मेरे साथ प्रैक्टिस करनी है तो आप लाइव जुड़ सकते हैं, उसकी कुछ फीस है, आप उसके ऊपर दिए व्हाट्सअप नंबर में पूछ सकते हैं क्लासेस के बारे में। तो आपको लाइव क्लासेस भी वहाँ प्रोवाइड हो जाएंगी, 1-to-1 classes चल रही हैं अभी, तो उसकी जो है डिटेल्स आप पा सकते हैं वहाँ से। और हमारा सर्टिफिकेशन वाला भी कोर्स होता है, अगर आपको प्री रिकॉर्डिंग कोर्सेज लेना है तो उसमें बहुत ही ज़्यादा एडवांस के टॉपिक्स कवर हुए हैं। अगर आपको वो लेना है तो वो भी आपको मिल जाएगा। हमारा वेबसाइट course.pianobajao.com पे जाना है और आपको वहाँ 2 कोर्सेज मिलेंगे, उसमें से आप अपने अकॉर्डिंग, अपने बजट के अकॉर्डिंग वहाँ कोर्स ले सकते हैं। बहुत ही एडवांस में आपको कवर किए हुए मिलेंगे, पेन ड्राइव में आपके एड्रेस पे वो पहुँच जाएगा। तो आपके पास इतने सारे ऑप्शंस है कीबोर्ड सीखने के लिए। मेन जो फंडा है ना वो टाइम का है। अगर आप फ्री में सीखना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग सकता है, जो यूट्यूब के वीडियोस देख के आप सीखेंगे उसमें। अगर आप लाइव जुड़ते हैं या हमारे प्री रिकॉर्डिंग कोर्सेस लेते हैं तो उसमें आपको थोड़ा सा टाइम कम लगेगा सीखने में। तो वो आपके ऊपर है, आपको किस तरीके से आप सीखने में आप इंटरेस्टेड है। तो हम आगे आने वाले टॉपिक्स में ये सब कवर करेंगे, जितना बुक में जो टॉपिक्स दिए हुए हैं। तो ऐसे ही सपोर्ट कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और उसे आप आसानी से देख के सीख सके। तो ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। अभी तक के लिए इतना ही, thank you.